Hello and welcome to IC HELP ACADEMY. Today we learn about rational numbers, chapter number 1 NCERT, exercise 1.1, question number 4. Question is find the multiplicative inverse, multiplicative inverse of the following. Multiplicative inverse आप सोच रहे होंगे कि क्या है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब है, सपोज हम कोई नंबर लेते हैं, जैसे मान लो कोई हम वेरिएबल से इसको सॉल्व करते हैं, जैसे मान लो हम ए लेते हैं, तो ए में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें, ए के साथ हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें जिससे वो वन बन जाए, जिससे वो वन बन जाए। तो क्या करेंगे मल्टीप्लाई हम वन अपॉन ए, तो ए से ए हो जाएगा कैंसिल, क्या बचेगा वन। तो ये है, तो हम ऐसा क्या ऐड करें जिससे वो वन बन जाए। अगर किसी ने एडिटिव इनवर्स किया हुआ है तो उसमें ये होता है कि उसमें हम क्या ऐसा ऐड करें जिससे वो ज़ीरो हो जाता है। सो, ये है कि क्या हम ऐसा मल्टीप्लाई करें जिससे वो वन हो जाता है। सो नेक्स्ट, अब इसमें क्वेश्चन है माइनस थर्टीन। तो माइनस थर्टीन में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें जिससे वो हमारा क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। तो माइनस थर्टीन में हम one upon minus thirteen add करेंगे, तो जैसे कि हम इसमें अगर माइनस थर्टीन है, सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे, तो जैसे वन अपॉन माइनस थर्टीन लें तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारे पास वन। ये है हमारे पास मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। नेक्स्ट हमारे पास आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है माइनस थर्टीन अपॉन नाइनटीन में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें जिससे ये वन हो जाए। तो इसमें हम क्या करेंगे, जैसे माइनस थर्टीन अपॉन नाइनटीन दिया हुआ है, इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे नाइनटीन अपॉन माइनस थर्टीन, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा हमारे पास, वन बचेगा। तो हम ये ऐड करेंगे जिससे वो वन बन जाएगा। नेक्स्ट वन अपॉन फाइव में हम ऐसा क्या ऐड करें जिससे वो हमारा जो है वो, सॉरी, वन अपॉन फाइव में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें जिससे वो हमारा वन बन जाए। तो वन अपॉन फाइव में हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव अपॉन वन, तो क्या होगा, फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, मतलब one upon five into five upon one, five से फाइव कैंसिल, वन से वन कैंसिल, क्या बचेगा वन। तो हम ये कह सकते हैं कि हम फाइव अपॉन वन ऐड करेंगे या five, five upon one multiply करेंगे तो इज इक्वल टू हमारे पास हम फाइव अपॉन वन को फाइव भी लिख सकते हैं। तो ये है हमारा इसका मल्टीप्लिकेटिव।